हेलो फ्रेंड्स जो मैंने रिसेंटली को अपलोड किया है फोटोशोप आर्किटेक्ट्चर उस को से रिलेड़िट काफी सारे स्टूडेंट के कुछ डाउट है जिसको मैं इस वीडियों के माध्यम से क्लियर करने वाला हूँ तो सबसे पहले डाउट है कि फोटोशोप आर्किटेक्ट्चर एक्ट्चल में क्या होता है मैं लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था इस चीज़ के बारे में और सेकंड डाउट है स्टूडेंट को कि क्या क्या benefit हमें इससे मिलेंगे थर्ड है कि हमें क्यों करना चाहिए एंड फोर्थ डाउट है कि जो आप लाइफ क्लासिस लोग है तो उसके recording क्या हमें एप पे मिल पाएगी और नहीं मिल पाएगी तो उनके लिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ ताकि वह अच्छे से समझ पाए अबाउट कोर्स क्यों करना चाहिए और इन सब चीजों के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं वर्ट इस फोटोशॉप अर्केटेक्ट्चर फोटोशॉप अर्केटेक्ट्चर में क्या जाता है तो उसमें जो इमेज लगा दी जाती है बाहर एक बोर्ड पे तो उसमें उसका 3D दिखा दिया जाता है और उसका 2D प्लैन दिखाया जाता है जो रेंडर किया हूँ होता है फोटोशॉप में आपने देखो उस पर सोफे वगएरा या जो कंपोनेंट्स होते हैं ज तो यह एक बहुत ही इंपोर्टेंट चीजे है फोटोशॉप सब के लिए काफी इंपोर्टेंट है बहुत सारी फिल्ड में फोटोशॉप को यूज किया जाता है तो इसका बैनिफित आपको आगे चलके बहुत ज्यादा मिलने वाला है सेकिंड चीज यह कोर्स में आपको क्या क्या सिखाया जाएगा वो सब चीजें भी आपको डिटेल कर देता हूँ पहले तो सबसे पहले सिखाया जाएगा कि ओटोचैड के प्लैन को कैसे पीडीय एफ में कनवर्ट किया जाते क्या क्या साइजी होते हैं आपके पेपर साइजी क्या होता है A-series A-2, A-3, A-4, और A0 sizes कैसे क्या क्या होते हैं, particular sizes कौन-कौन से होते हैं, कैसे कैसे हम print निकालते हैं उस पर, okay Thirdly, सिखाए जाएगे कि उस PDF plan को कैसे हम AutoCAD में import करेंगे उसके बाद उसके ऊपर कैसे हम trace करके walls बगारा बनाएंगे कैसे हम उसके अंदर coloring करेंगे, कैसे हम texture डालेंगे, कैसे texture को scale करेंगे, कैसे हम selection लेंगे उसका उसके बाद PNG images क्या होती है, अगर PNG images आपको कैसे download करनी है, अगर वो नहीं पता, तो वो सिखाया जाएगा अगर आपको related PNG image नहीं मिल रही है, तो JPG image से PNG image में कैसे convert करते हैं, वो आपको सिखाया जाएगा उसके बाद जो आपकी कैसे bad वगएरा, वो PNG image होती है, कैसे उसको place करते हैं, उसके बाद उसमें shadow कैसे डालते हैं, lamp वगएरा में glow कैसे डालते हैं, तो वो सब चीजे photoshop के तुरू आपको सिखाया जाएगी, वो एक live class रहेगी, daily उसमें क्या होगा, कि आपके directly मैं ही वो course करवाऊंगा, आप directly मुसे question put कर सकते हैं, जो भी आपके doubt साथ उसमें clear कर सकते हैं, और जो video live होगी, जो live मैं चलाऊंगा, वो zoom app के through मैं करने वाला हूँ, और उसको मैं record करूँगा, और उस recording को मैं upload करने वाला हूँ, उसी app के उपर, okay, so that जो भी आप join कर रहे हैं, अगर आ तक भी देख सकते हैं, वो video वहां से delete नहीं होने वाली, तो सबसे बड़ा benefit आपको ये मिलेगा, कि आपको lifetime spot रहेगी, उसके बाद, अगर आपको course finish होने के बाद, कोई भी doubt होता है, तो मैं उस पे आप मिरको post कर सकते हैं, आप मिरको message कर सकते हैं, तो उस doubt को मैं clear करूँग कि आसपास है, बट ये course में जो दे रहा हूं वहां पर, वो only triple nine का course है, जो सिर्फ आप valid रहेगा, 18th August तक, जो 12 पीम के around, तक वहां तक valid रहेगा, उसके बाद वो शाम को तो class है, जो आपकी nine से ten चलेगी, उसके बाद class start होने के बाद, उसके price दूबारा से बढ़ जाएंग तो ये सब चीज है, आपको सीखने को मिलेंगी, आप अगर इस चीज का benefit लेना चाहते है, तो अभी जाएंगे, आपको सारे link description में मिल जाएंगे, कैसे app डाउनलोड गरनी है, android app है, दीपक वर्मय के नाम से, simply आपको app को open गरना है, आपको course पे जाना है, course को open गरना और उस रहेंगे, उससे related जो भी रहेगा, तो इसका benefit क्या करने का बहुत जादा benefit क्या रहेगा, कि आपका live interaction रहेगा, directly आप question पूछ सकते हो, जो भी doubt आप clear कर सकते हो, और और भी उस topic से related जितनी भी चीजे हैं, वो आप पूछ सकते हो, ये हमारा two weeks का challenge रहेगा, तो वीक में, क्लास में, thank you so much, सारे links आपके description में, आप वहाँ पर जाके link को देख सकते हो, thank you so much दोस्तों, वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, जैनिंद बंदे मात्रा,